हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बेहद ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और ऐसी वीडियो होने वाली है जो उम्मीद करता हूं कि आपने यूट्यूब पर कभी नहीं देखी होगी। आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं ईसाई धर्म के बारे में, जिसमें कि दोस्तों मैंने आपको ऐसी घटना से रूबरू कराया है जो कि शायद आपने कभी सुनी भी नहीं होंगी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सबसे पहला सवाल। सबसे पहला सवाल है, ईसाई धर्म के प्रवर्तक कौन है? आपका आंसर हो जाएगा ईसा मसीह। अब हम इसको विस्तार से पढ़ लेते हैं। ईसाई धर्म यहूदी परंपरा से निकला एकेश्वरवादी धर्म है। ईसाई धर्म के प्रवर्तक ईसा मसीह हैं। ईसा मसीह को जीसस क्राइस्ट भी कहते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पेपर में यह पूछा जाता है कि जीसस क्राइस्ट किसे कहा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा ईसा मसीह को कहा गया है। ईसा मसीह के बचपन का नाम यीशु था। इनका जन्म चार ईसा पूर्व में जेरूसलम के निकट बेथलेहम में हुआ था। इनके पिता का नाम जोसेफ या यूसुफ था, वह माता का नाम मेरियम या मैरी था। तो दोस्तों यहाँ पर आपको इन सभी पॉइंटों को याद रखना है क्योंकि ये पॉइंट आपके पेपर के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। हमारा अगला सवाल है, सबसे पहले क्रिसमस डे कब मनाया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा तीन सौ छत्तीस ईस्वी में सबसे पहले क्रिसमस डे मनाया गया था। अब यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि ईसाई धर्म का पवित्र त्योहार क्रिसमस डे है जो ईसा मसीह के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपसे कभी-कभी यह पूछा जाता है कि क्रिसमस डे कब मनाया जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्रिसमस डे पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है। सबसे पहले क्रिसमस डे तीन सौ छत्तीस ईस्वी में रोम में मनाया गया था। तो दोस्तों अगर आपसे यह पूछता है कि सबसे पहले क्रिसमस डे कहाँ मनाया गया था, तो आपका आंसर हो जाएगा रोम में मनाया गया था। हमारा अगला सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? तो आपका आंसर हो जाएगा ईसाई धर्म विश्व का सबसे बड़ा धर्म है। दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी आपसे यह पूछ लेता है कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा धर्म कौन सा है, तो आपका आंसर हो जाएगा मुस्लिम धर्म। जबकि दोस्तों हिंदू धर्म विश्व का तीसरा सबसे बड़ा धर्म है। जबकि बात करें भारत की, तो भारत में सबसे बड़ा धर्म हिंदू धर्म है, दूसरे नंबर पर आता है मुस्लिम धर्म और तीसरे नंबर पर आता है बौद्ध धर्म। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इन पॉइंटों को याद रखना है। हमारा अगला सवाल है, ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? आपका आंसर हो जाएगा बाइबल। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि बाइबल को इंजिल भी कहा जाता है। तो दोस्तों अगर इस ऑप्शन में आपका इंजिल होता तो वो भी सही हो जाता। बाइबल को दो भागों में बांटा गया है। सबसे पहले भाग को पूर्व विधान या पुराना नियम कहते हैं, जबकि दूसरे भाग को नव विधान या नया नियम कहते हैं। पूर्व विधान में यहूदियों के कर्मों तथा शिक्षाओं का उल्लेख है, जबकि नव विधान में ईसा के उपदेश एवं कामों का वर्णन है। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि जो आपका पूर्व विधान है वह यहूदियों का भी धर्म ग्रंथ है, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो आपका पूर्व विधान और नव विधान है वो किस किस भाषा में लिखा हुआ है। पूर्व विधान की जो भाषा है वो आपकी इब्रानी है, जबकि नव विधान की भाषा कोइनो नामक यूनानी बोलचाल है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपसे पेपर में यह पूछा जाता है कि नव विधान की भाषा क्या है तो आपका आंसर हो जाएगा कोइनो नामक यूनानी बोलचाल भाषा है, जबकि दोस्तों पूर्व विधान आपका इब्रानी भाषा में लिखा हुआ है। हमारा अगला सवाल है, बाइबल का हिंदी अनुवाद किसने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा कैरे ने। कैरे ने बाइबल का हिंदी अनुवाद किया था। हमारा अगला सवाल है, ईसाई लोग ईश्वर के कितने रूप मानते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा तीन रूप मानते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि ईसाई धर्म एकेश्वरवादी धर्म है। इसका मतलब यह होता है कि वो धर्म जो कि एक ही ईश्वर को मानता है उसको हम एकेश्वरवादी धर्म बोलते हैं। लेकिन ईसाई धर्म के लोग ईश्वर को तीन रूप में समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है आपका ईश्वर पिता, जिसको कि परम पिता ईश्वर कहा गया है। दूसरा पॉइंट है आपका ईश्वर पुत्र और तीसरा पॉइंट है दोस्तों ईश्वर पवित्र आत्मा। यहाँ पर आपको याद रखना है कि ईसा मसीह को ईश्वर का पुत्र कहा गया है। इन तीन तत्वों को दोस्तों ईसाई धर्म के त्रितत्व बोलते हैं। तो पेपर में अक्सर आपसे यह पूछा जाता है कि ईसाई धर्म के त्रितत्व कौन-कौन से हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा ईश्वर पिता, दूसरा पॉइंट हो जाएगा ईश्वर पुत्र और तीसरा पॉइंट हो जाएगा ईश्वर पवित्र आत्मा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सभी सवालों को याद कर रहे होंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं आपको हर सवाल को काफी बारीकी समझाऊंगा, जिससे कि दोस्तों उस सवाल से संबंधित जितने सवाल आपके पेपर में बने आप उसका आसानी से उत्तर दे सकें। यहाँ पर दोस्तों आप यूपी पीसीएस की भी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको काफी विस्तार से समझा रहा हूँ। हमारा अगला सवाल है, ईसाई धर्म के लोग पूजा कहाँ करते हैं? आपका आंसर हो जाएगा चर्च। यहाँ पर आपको याद रखना है कि इस धर्म के लोग जहाँ पूजा करते हैं उस स्थान को चर्च या गिरजाघर कहते हैं। चर्च के मुखिया या पुजारी को बिशप कहा गया है। क्या कहा गया है? बिशप कहा गया है। रोम में इसे पोप कहते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपसे यह पूछा जाता है कि चर्च के मुखिया या पुजारी को क्या कहा जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा बिशप कहा जाता है। रोम में चर्च के मुखिया को क्या कहा गया है? पोप कहा गया है। सबसे पहले पोप संत पीटर थे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इन छोटे-छोटे पॉइंटों को याद रखना है। हमारा अगला सवाल है, ईसा मसीह के मुख्य कितने शिष्य हुए? तो आपका आंसर हो जाएगा बारह शिष्य हुए थे। यहाँ पर दोस्तों आप स्क्रीन पर इनका नाम देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर इनके बारह शिष्यों का नाम लिख रखा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपके पहले दो शिष्य थे वो एंड्रयूज और पीटर थे। अगर आपसे पेपर में यह पूछता है कि ईसा मसीह के पहले दो शिष्य कौन-कौन थे, तो आपका आंसर हो जाएगा एंड्रयूज एवं पीटर थे। हमारा अगला सवाल है, ईसाई धर्म की कौन समुदाय नहीं है? तो आपका आंसर हो जाएगा यापनीय। यापनीय ईसाई धर्म की समुदाय नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि ईसाई धर्म को कितने भागों में बांटा गया है। तो सबसे पहले ईसाई धर्म को दो भागों में बांटा गया था। सबसे पहला भाग था आपका कैथोलिक, जिसमें कि पोप में विश्वास करने वाले लोग होते हैं, और दूसरा था प्रोटेस्टेंट, जिसमें कि ईसा की शिक्षा में विश्वास करने वाले लोगों को शामिल किया गया था। लेकिन कुछ समय बाद ये धर्म तीसरे भाग में और बट गया और उसका नाम था ऑर्थोडॉक्स। तो इस तरीके से दोस्तों आपके यहाँ पर तीन नाम हैं। सबसे पहला नाम है कैथोलिक, दूसरे नंबर पर आता है प्रोटेस्टेंट और तीसरे नंबर पर आता है ऑर्थोडॉक्स। लेकिन दोस्तों अगर आपसे पेपर में यह पूछता है कि सबसे पहले ईसाई धर्म कितने भागों में विभाजित हुआ था, तो आपका आंसर हो जाएगा दो भागों में विभाजित हुआ था। हमारा अगला सवाल है, ईसा मसीह को ज्ञान किस उम्र में प्राप्त हुआ? तो आपका आंसर हो जाएगा 30 वर्ष की आयु में ईसा मसीह को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अब मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताता हूं। ईसा मसीह का प्रारंभिक जीवन बढ़ई के रूप में निकला। बाइबल में ईसा मसीह के प्रारंभिक जीवन 13 वर्ष से 29 वर्ष के बीच का कोई भी जिक्र नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये पॉइंट याद रखना है कि जब आप बाइबल पढ़ोगे तो उसमें ईसा मसीह के 13 वर्ष से लेके 29 वर्ष के बीच में क्या-क्या घटना हुई है इसके बारे में कोई भी जिक्र नहीं मिलता है। 30 वर्ष की उम्र में ईसा मसीह ने यूहन्ना महात्मा से ज्ञान प्राप्त किया था। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पेपर में यह पूछा जा सकता है कि ईसा मसीह ने ज्ञान किस महात्मा से प्राप्त किया था, तो आपका आंसर हो जाएगा यूहन्ना महात्मा से ज्ञान प्राप्त किया था। इसके बाद सबसे पहले इस धर्म की शुरुआत प्रथम सदी में फिलिस्तीन में हुई थी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक नया पॉइंट मिल गया है। अगर आपसे पेपर में यह पूछता है कि ईसाई धर्म की सबसे पहले शुरुआत कहाँ पर हुई थी, तो आपका आंसर हो जाएगा फिलिस्तीन में हुई थी। इस धर्म के अनुयायियों को ईसाई कहते हैं। हमारा अगला सवाल है, ईसा मसीह के किस शिष्य ने धोखा दिया था? तो आपका आंसर हो जाएगा संत जुदासा ने ईसा मसीह के साथ विश्वासघात किया था। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि सन 29 ईस्वी में ईसा मसीह को संत जुदासा ने गिरफ्तार करके यहूदी कट्टरपंथियों के हाथ सौंप दिया था। और इसी तरीके से दोस्तों संत जुदासा ने ईसा मसीह के साथ बहुत बड़ा अन्याय किया था। हमारा अगला सवाल है, ईसा को सूली पर किसने चढ़वाया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पोंटियस ने। अब मैं आपको इसको विस्तार से समझाता हूं। यहूदी कट्टरपंथियों ने ईसा के प्रचार प्रसार का विरोध किया और उन पर खुद को ईश्वर बताना तथा ईश्वर का पुत्र कहने का आरोप लगाया। कट्टरपंथियों को प्रसन्न करने के लिए रोमन गवर्नर पोंटियस, जिसको कि दोस्तों पिलातुस भी कहा जाता है, ने ईसा मसीह को सूली पर लटकाया। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात याद रखनी है कि जिस समय ईसा मसीह को सूली पर लटकाया गया था उस समय रोमन गवर्नर पोंटियस थे, जिसको कि दोस्तों पिलातुस भी कहा जाता है।
जब से ईसाई धर्म का पवित्र चिन्ह क्रॉस हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि ईसाई धर्म का पवित्र चिन्ह क्या है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्रॉस है। दोस्तों यहाँ पर क्रॉस के और भी नाम हैं, जैसे क्रॉस को हम इब्दास भी कहते हैं या सलीब भी कहते हैं। तो यहाँ पर इन दोनों नामों को आपको याद रखना है। हमारा अगला सवाल है, ईसा मसीह को सूली पर कहाँ पर चढ़वाया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा गोलगाथा में। अब यहाँ पर आपको यह भी याद रखना है कि सन 29 ईस्वी में 33 वर्ष की आयु में ईसा मसीह की मृत्यु गोलगाथा में हुई थी। तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपसे अगर आपसे सन पूछी जाती है तो आपका आंसर हो जाएगा 29 ईस्वी में। हमारा अगला सवाल है, ईसाई किस दिन को शोक दिवस के रूप में मनाते हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा गुड फ्राइडे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको मैं बताता हूँ कि यहाँ पर जो शोक दिवस होता है उसको हम गुड फ्राइडे क्यों कहते हैं। जिस दिन ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था उस दिन शुक्रवार था, उसी दिन को गुड फ्राइडे कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि गुड फ्राइडे को होली फ्राइडे, ब्लैक फ्राइडे भी कहा जाता है, जो कि दोस्तों ईसाई लोग शोक दिवस के रूप में मनाते हैं। हमारा अगला सवाल है, ईसा मसीह के पुनः जीवित होने की घटना को क्या कहा गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा ईस्टर संडे कहा गया है। यहाँ पर दोस्तों हुआ क्या था कि जब इनको शुक्रवार को सजा दी गई थी या सूली पर लटकाया गया था, तो ये कहा जाता है कि जो उससे अगले आने वाला संडे था उस दिन वो जीवित हो गए थे और उसी दिन को दोस्तों ईस्टर संडे कहा गया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपने इन सभी पॉइंटों को याद कर लिया होगा और वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। Thank you very much दोस्तों।